आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
इंडिगो एयरलाइंस के द्वारा आगरा से मुंबई के लिए सीधे फ्लाइट चलाई जा रही है। इसके साथ ही 6 जून से ताजनगरी से अहमदाबाद के लिए फ्लाइट शुरू होने जा रही है। इससे होटल और पर्यटन व्यवसायियों ने राहत की सांस ली है।
इंडिगो एयरलाइंस के द्वारा आगरा से मुंबई के लिए सीधे फ्लाइट चलाई जा रही है। इसके साथ ही 6 जून से ताजनगरी से अहमदाबाद के लिए फ्लाइट शुरू होने जा रही है। इससे होटल और पर्यटन व्यवसायियों ने इसे पर्यटन के लिए अच्छा बताया है।
देखिए, आगरा शहर से दो फ्लाइट्स बहुत अच्छी चल रही हैं, एक बेंगलोर वाली चल रही है और एक मुंबई वाली चल रही है। दोनों में लोड काफ़ी अच्छा है और अभी पाँच जून से एक्सपेक्टेड है अहमदाबाद की फ़्लाइट। पहले जब समय चल रही थी उस समय भी उसका लोड काफ़ी अच्छा था। तो अगर जैसे ये शुरू हो जाती है अहमदाबाद वाली पाँच पाँच जून से, तो यस, आगरा शहर के लिए डोमेस्टिक टूरिज़्म के लिए अच्छा रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
मुंबई अहमदाबाद के लिए ताजनगरी से सीधी उड़ान चलने के साथ ही होटल क्लार्क शिराज के जीएम अमूल्य कक्कड़ ने कहा कि गोवा देश का एक अच्छा टूरिस्ट पैलेस है, इसलिए ताजनगरी को उड्डयन मंत्रालय को सीधे हवाई मार्ग से जोड़ना चाहिए, जिससे ताजनगरी के पर्यटन को कुछ फायदा हो सके।
आप देखिए, जो पैसेंजर्स वहाँ से बॉम्बे से आ रहे हैं, करीब पौने दो सौ से दो सौ पैसेंजर रोज़ आगरे में आ रहे हैं। वो किसी भी काम के लिए आ रहे हो, चाहे वो अपने बिजनेस के लिए आ रहे हो या किसी मीटिंग के लिए आ रहे हो, शहर में आ रहे हैं तो शहर में कुछ तो देखे जा रहे हैं ना। तो इस तरह की फ़्लाइट्स का ऑपरेशन होना बहुत ज़रूरी है। और भी इम्पोर्टेंट बहुत डेस्टिनेशंस हैं जहाँ से फ़्लाइट्स होनी चाहिए। चेन्नई है, आगरा का इतना बड़ा लेदर मार्केट है, चेन्नई के साथ जो कनेक्टेड है, चेन्नई की फ़्लाइट्स होनी चाहिए। गोवा एक बहुत बड़ा टूरिज़्म हब है हिंदुस्तान का, वहाँ के लिए फ़्लाइट्स होनी चाहिए ताकि जो लोग वहाँ जाते हैं वहाँ के लोग यहाँ भी आ सकें। इस तरह के जो डेस्टिनेशंस हैं, अगर वहाँ से फ़्लाइट शुरू हो जाती है, वाराणसी है, तो आगरा शहर को बहुत बहुत फ़ायदा होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
मुंबई के लिए ताजनगरी से सीधी उड़ान के चलते ताजनगरी के उन व्यवसायियों को काफी फायदा हुआ है, जिनका समय समय पर मुंबई व्यवसाय के लिए आना जाना लगा रहता है। सी न्यूज के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।